Hi guys, welcome to this session. और ये level 1 का सेशन है। Let us go through the headlines. And दोस्तों आपके व्यूज़ मिल रहे हैं, मुझे पता चल रहा है कि आप देख रहे हो और वीडियोस को पूरा देख रहे हो। आप अपने तरफ से वर्ड्स को रिवाइज़ करते चलिए। हर दिन हम लोग कुछ नया वर्ड इकट्ठा कर रहे हैं, सो आप अपना रिवीजन मत छोड़ो, इसमें हम लोग कुछ कुछ और ऐड करेंगे। ऑलराइट, सो सबसे पहले हेडलाइन पढ़ते हैं और आप अपने कमेंट्स प्लीज़ पोस्ट करते रहिए, मुझे पता चलता है कि आप लोगों ने वीडियो देखा। तो जो सबसे पहला न्यूज़ है हम ये देखते हैं। आपको अभी पता चला होगा कि एक प्लेन क्रैश हो गया केरला में। उस प्लेन क्रैश से रिलेटेड ये न्यूज़ है। Black box of crashed Air India flight recovered, probe on. सबसे पहले ये चीज़ देखो कि ब्लैक बॉक्स क्या होता है, काला बक्सा। हर एयरप्लेन में एक ऐसा रिकॉर्डिंग डिवाइस होता है जो प्लेन में चलने वाली सारी चीज़ों को रिकॉर्ड, रिकॉर्ड करता रहता है। जो पायलट्स जो बात करते रहते हैं ट्रैफिक कंट्रोलर से, वो रिकॉर्ड करता रहता है, उसी को ब्लैक बॉक्स कहते हैं। ये इतने सेफ जगह पे होता है कि प्लेन अगर क्रैश कर भी जाए तो ये मिल जाता है। तो इससे क्या फ़ायदा होता है, प्लेन किस रीज़न से क्रैश हुआ ये पता चल जाता है। तो ब्लैक बॉक्स ऑफ मतलब का, किसका, क्रैश्ड एयर इंडिया फ्लाइट, मतलब ये जो क्रैश हुआ एयर इंडिया का फ्लाइट उसका क्या कर लिया गया है, बरामद कर लिया गया है, रिकवर कर लिया गया है। और देखो क्या लिखा है, प्रोब ऑन। अब आपको पता है जब कोई भी चीज़ ऑन रहता है तो वो कंटिन्यू रहता है, वो जारी रहता है, तो जांच जारी है। अभी द-, ज़रा देखें इसके नीचे क्या लिखा है। Aviation minister, aviation minister defends pilots. आपको पता है कि एविएशन का मतलब होता है उड्डयन, उड़ने से संबंधित, ठीक है ना। इसीलिए पक्षी लोग, पक्षियों को जहाँ रखा जाता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, एवियरी। एविएशन मतलब उड़ने से संबंधित। तो जो एविएन-, एविएशन मिनिस्टर हैं उन्होंने क्या किया है, पायलट्स को डिफेंड किया है, मतलब पायलट्स के बचाव में आए हैं। और केरला के सीएम देखो क्या कह रहे हैं, केरला सीएम विजयन, सबसे पहले तो ये देख लो इनका नाम है विजयन। केरला के सीएम विजयन कह रहे हैं कि all passengers will be tested. किस चीज़ के लिए टेस्ट किए जाएंगे, फॉर कोविड नाइन्टीन, कोविड नाइन्टीन के लिए। ऑलराइट, तो अभी आपको कमेंट बॉक्स में ये बताना है कि एविएशन मिनिस्टर कौन है। Okay, who is the aviation minister. और ज़रा हम नीचे देखें इस प्लेन को, पहले आप फोटो देख लो, आप देख रहे हो प्लेन का मलबा कैसे परखच्चे उड़ गए पूरे प्लेन के, दो टुकड़ों में टूट गया ये plane. It was such a massive crash. The debris of the crashed Air India Express, देखो फिर से ये वर्ड आ गया डेब्रीज। अब आप देख लो, आज तो फोटो भी है डेब्रीज का। डेब्रीज मतलब मलबा, और मलबा का फोटो तो आप देख ही रहे हो। जब ऐसी चीज़ रहेगी तो उसको क्या बोलेंगे हम लोग, डेब्रीज बोलेंगे। Alright, now let us look at one more headline here. Accident puts focus back on table top runways. ये जो एक्सीडेंट हुआ ये क्या कर दिया, पुट कर दिया, किसी चीज़ को रख दिया, फोकस को।
और फोकस को कहाँ रख दिया? फिर से रख दिया टेबल टॉप रनवेज पे। मतलब इस एक्सीडेंट से टेबल टॉप जो रनवेज होते हैं, रनवे वो जगह जहाँ प्लेन दौड़ता है, तो टेबल टॉप रनवेज पे फोकस फिर से आ गया है। अब ये टेबल टॉप रनवेज क्या होते हैं? देखो आप, टेबल ऐसा होता है, इसके ऊपर आप अपना सामान रखते हैं। ये रनवेज भी बिल्कुल ऐसे ही होता है, प्लेन यहाँ से आता है, इस रनवे पे ऐसे दौड़ता है और ये ऐसा होता है बिल्कुल। लेकिन ये एंड होता है एक खाई में, ये हिल टॉप पे होता है, ये खाई है, ये जो नीचे है ये खाई है, तो टेबल की तरह इसका टॉप हो गया। अगर ये प्लेन यहाँ तक नहीं रुक गया, यहाँ तक नहीं रुका तो ये क्या होगा, खाई में गिर जाएगा। बिल्कुल इस प्लेन के साथ यही हुआ। और जहाँ पे ये एक्सीडेंट हुआ है उस जगह का नाम है कोझिकोडे, कुछ इसी तरह के का नाम है। वहाँ पे एक आई I am भी है कोझिकोडे। तो कोझिकोडे में कैसा रनवे है? टेबल टॉप रनवे है। और यहाँ पे एक और एक्सीडेंट पहले हो चुका है शायद टेबल टॉप रनवे पे। यहाँ पे देखो दूसरा news, government sets up task force for vaccine distribution. Vaccine के डिस्ट्रीब्यूशन के लिए, वैक्सीन कैसे कैसे बटेगा, कैसे कैसे लोगों तक पहुंचेगा, उसके लिए सरकार ने एक टास्क फोर्स का गठन किया है। तो सेटअप उसके लिए इस वर्ड इस्तेमाल किया गया है। Alright, now let us look at this news. अभी देखो आप, स्टिल, टिल, फॉर, ये सब हम लोग करते रहते हैं। यहाँ पे देखो लाइव एग्जाम्पल से सीखो। सर्वाइवर्स, जो लोग बच गए वो क्या कह रहे हैं, जो सर्वाइव कर गए इस एक्सीडेंट को वो क्या कह रहे हैं। स्टिल इन शॉक, अभी भी और अभी तक। स्टिल का क्या मतलब हुआ? अभी भी या अभी तक। स्टिल इन शॉक मतलब अभी भी वो शॉक में है, अभी तक शॉक में है। ऑलराइट, जस्ट इसके नीचे देखते हैं जरा, एक और न्यूज़ है, स्केयर एट रांची एयरपोर्ट। देखो स्केयर, मैंने आपको ये वर्ड बताया है कि स्केयर का मतलब होता है डर। क्या मतलब होता है इसका? डर। और स्केयर्ड, अगर मैं ये लिख देता हूँ स्केयर्ड, तो इसका मतलब हो गया डरा हुआ। ओके, डरा हुआ। तो आप देखो स्केयर्ड क्या हो जाएगा? एडजेक्टिव हो जाएगा। और डर क्या है? आपके मन का एक भाव है, तो ये नाउन हो जाएगा। ओके, और देखो एक वर्ड इसी से और क्या बनता है? स्केरी। स्केरी का मतलब डरावना, तो ये भी एक एडजेक्टिव हो जाएगा, किसी का गुण बता रहा है। तो स्केयर कहाँ पर हो गया? रांची एयरपोर्ट पर, ठीक है ना। तो देखो यहाँ पे एट का इस्तेमाल किया है, क्यों हो गया भाई? एज, एज का इस्तेमाल देख लो फिर से। Bird hit ground, grounds flight, bird ने एक फ्लाइट को हिट कर दिया और उसको कितना डिले कर दिया? Ten hours, ten hours delay कर दिया। तो देखो फिर यहाँ से यहाँ पे बाई का use, delay it by ten hours, ठीक है ना, दस घंटे से डिले, डिले कर दिया।
जरा एक और न्यूज़ हम देखेंगे यहाँ पे। CISF personnel quarantined after passengers test positive. Passengers test positive किए तो सीआईएसएफ के पर्सनल को क्या कर दिया गया, कर्मचारियों को क्या कर दिया गया, क्वारंटाइन कर दिया गया। और आपको ये वर्ड मैंने बताया है कि ये प्लूरल ही होता है, ठीक है ना। कभी भी आपको पर्सनल में एस लगा हुआ नहीं दिखेगा, कभी भी आपको पर्सनल में एस लगा हुआ नहीं दिखेगा, हमेशा ये पर्सनल ही रहेगा। याद रखेंगे आप इसको, एग्जाम में क्वेश्चन आएगा इससे। अब सी I S F क्या है भाई, तो सी से सेंट्रल, आई से इंडस्ट्रियल, एस से सिक्योरिटी और एफ से force. Central industrial security force मतलब कि ये पहले इंडस्ट्रीज़ जितने भी हैं उनके प्रोटेक्शन के लिए बना था। और फिर ये क्या चीज़ प्रोटेक्ट करता है, जितने भी इंपॉर्टेंट प्लेसेस हैं इंडिया के अंदर, मेट्रो स्टेशन हो गया और एयरपोर्ट हो गया, टूरिस्ट स्पॉट हो गया, उन सबको क्या करते हैं ये सिक्योर करते हैं। अभी एक और न्यूज़ देखो जिसमें हम लोग एक और वर्ड रिवाइज करेंगे, लैश। आपको मैंने बताया लैश का मतलब क्या होता है। तो हेवी रेन्स क्या करने वाले हैं, लैश करने वाले हैं नॉर्थ वेस्ट इंडिया को, ऐसा इंडियन मेटेरोलॉजिकल डिपार्टमेंट कहता है। देखो यहाँ पे नाम भी लिखा हुआ है, इंडियन मेटेरोलॉजिकल डिपार्टमेंट। तो मेटेरोलॉजिकल डिपार्टमेंट का क्या मतलब हुआ कि जो मौसम की जानकारी देता है। और लैश का मतलब मैंने आपको बताया ना, बारिश जब तेज़ी से किसी चीज़ पर प्रहार करती है तो उसको हम लोग लैश कहते हैं। इसी तरह जब आप किसी को खड़ी खोटी सुनाते हो तो आप उसको लैश करते हो। ओके, और ज़रा एक और उसके बगल का न्यूज़ देखते हैं, इसमें एक और देखो, India China hold major general level talks. देखो होल्ड का फिर क्या होल्ड किया गया, टॉक्स, बातचीत को किया गया तो वहाँ पे होल्ड इस्तेमाल किया है बिल्कुल। और along L S C, L S C के पास वाले इलाका में, लगे हुए इलाका में, अलॉन्ग एल ओ सी, अलॉन्ग का यूज़ देखा आपने। Now let us move to one more headline. Bihar sees single day highest single day spike of इतना केसेस, ठीक है ना। तो स्पाइक का मतलब है बिहार में क्या हुआ, तीन हज़ार नौ सौ बानवे केसेस का बढ़ोतरी हो गया एक ही दिन में। अभी आप ये न्यूज़ देखो जरा, young couple stabbed to death, bodies burnt on same fire. Okay, अभी देखो स्टैब का मतलब सीख लो सबसे पहले, S T A B, stab का मतलब किसी को चाकू घोंपना। आप चाकू पकड़े और उसके पेट में घुसा दिए तो आपने उसको स्टैब किया, तो यंग कपल को चाकू घोंप घोंप कर मार दिया गया। तो stabbed to death, killed to death, beaten to death, समझ गया ना। जब किसी को कुछ करके आप मार देते हैं तो उसके साथ टू लगता है। और कल मैंने आपको क्या बताया था कि जब कोई बीमारी से मर जाए तो क्या लगाते हैं, ऑफ लगाते हैं, डाई ऑफ कोरोना। देखो यही सारी चीज़ें जो है आपके grammar के बुक्स में लिखी हुई हैं, पॉइंट बना के, फार्मूला बनाकर, लेकिन आप उसको याद नहीं कर सकते हैं। आपको ऐसे पढ़ के ऐसे देखना होगा लाइव, तब आपके दिमाग में घुसेगा ये। तो यंग कपल ने क्या हुआ, यंग कपल को क्या कर दिया गया, चाकू घोंप कर मार दिया गया, बॉडीज़ उनके जला दिए गए, किस पे, सेम फायर पे।
पायर का मतलब आप आपको समझ में आ गया होगा, चिता। पायर का मतलब चिता, आप कभी नहीं बोलेंगे चिता। तो इनका कुछ होगा जिसकी वजह से ऐसा किसी ने कुछ किया, काफ़ी ही दर्दनाक घटना। अब ज़रा देख लो फिर से यहाँ पे स्पाइक का यूज़ है। Biggest single day spike on second day in a row, मतलब लाइन से दूसरा दिन सबसे बड़ा स्पाइक हुआ, मतलब सबसे बड़ी बढ़ोतरी हो गई। ऑलराइट, ज़रा सा ये देखो नीचे में आपको मैं एक न्यूज़ दिखाता हूँ, यहाँ भी एक फ्रेजल वर्ब है। Sushant case, Bihar police hands over. देखो हैंड ओवर करने का मतलब क्या होता है, किसी को कोई चीज़ दे देना। तो केस डायरी जो था वो क्या किया बिहार पुलिस ने, सीबीआई को दे दिया। और मैं आपको क्या बताऊं, और अभी चलो यहाँ पे मैं आपको एक न्यूज़ दिखाता हूँ, इसमें एक नया वर्ड है जो आप देखिए, सीखिए ज़रा इस वर्ड को। Flood cripples life in Muzaffarpur. अब देखो फ्लड ने मुजफ्फरपुर में ज़िंदगी को क्या कर दिया, क्रिपल कर दिया। अब आप सोचिए कि बाढ़ से ज़िंदगी कैसा हो जाता है, तो एकदम अस्त व्यस्त हो जाता है, असहाय हो जाता है, लाचार हो जाता है। तो क्रिपल का मतलब वही होता है, क्रिपल का मतलब वही होता है। जब भी भी आप किसी को क्रिपल कर देते हैं, इसका मतलब आप उसको लाचार कर देते हैं। किसी की सारी फैसिलिटी काट दीजिए, सर्विसेज काट दीजिए, तो आप उसको क्या कर रहे हैं, क्रिपल कर रहे हैं। ऑलराइट, और अगर हम क्रिपल्ड पर्सन लिखते हैं, देख लो, सीख लो इस वर्ड को आज ही, क्रिपल्ड पर्सन, अगर कोई क्रिपल्ड मैन है, इसका मतलब कि या तो वो फिजिकली चैलेंज्ड है, ठीक है ना, या तो वो फिजिकली चैलेंज्ड है, उसको कोई दिक्कत है, या फिर फिनेंशियली चैलेंज्ड हो सकता है, फिनेंशियली क्रिपल्ड भी हो सकता है। तो ये है क्रिपल का यूज़। फ्लड ने मुजफ्फरपुर में ज़िंदगी को पंगु कर दिया, पंगु, बिना किसी काम का कर दिया। ऑलराइट, अभी आपको एक और चीज़ दिखाता हूँ बिहार से रिलेटेड, केसरिया स्तूप। क्या है ये? केसरिया स्तूप। फ्लड वाटर, ये बहुत ही एक एंशिएंट, क्या बोलते हैं उसको, एंशिएंट साइट है, ठीक है ना। तो pre historic sites, pre historic तो नहीं, हिस्टोरिक साइट है। Flood water damages boundary wall, flood water ने क्या किया, इसके बाउंड्री वॉल को डैमेज कर दिया। और मैं आपको नीचे ज़रा इसका फ़ोटो दिखाता हूँ, देखो इसके नीचे, ये देखो, ये है स्तूप, और फ्लड वाटर देखो कैसे आ चुका है इसके एकदम पास, बाउंड्री वॉल को भी। तो इसी को लिखा है क्या, आपके ये जीए का क्वेश्चन भी आता है, flooded Buddhist stupa at Kesariya. Kesariya में क्या है, तो बुद्धिस्ट स्तूप है ईस्ट चंपारण में। और मैंने आपको एक दिन लौरिया जगह दिखाया था, Lauriya, L A U R I A, वहाँ पे क्या था, सिंगल लायन कैपिटल था। अशोक का वो जो स्तंभ है वही था वहाँ पे, सिंगल लायन था उस पर। तो लौरिया अरेराज ये भी जगह है बिहार में ही, तो आप इसको याद रखेंगे। अभी यहाँ पे चलो एक फ़ोटो देख लो, कुछ लोग धरना प्रदर्शन कर रहे हैं किसी भी चीज़ के खिलाफ, और यहाँ देखो पुलिस उनको मारपीट के भगा भी रही है। और क्या लिखा है, क्वाइट टसल। जब कोई चीज़ ज़बरदस्त हो ना तो वहाँ पे क्वाइट लगा देते हैं। जैसे अगर कोई ज़बरदस्त लव स्टोरी है तो क्या लिखेंगे, quite a love story, quite a love story. अगर कोई ज़बरदस्त मूवी है तो बोलेंगे क्वाइट अ मूवी। तो यहाँ पे एक ज़बरदस्त टकराव है, यहाँ पे एक ज़बरदस्त टसल है, इसलिए क्या लिख दिए, क्वाइट अ टसल। तो आपको अब मुझे उम्मीद है कि आप ये चीज़ धीरे-धीरे सीख जाएंगे क्वाइट का इस्तेमाल। Alright, let me look at the time. Okay, अभी टाइम है हमारे पास, ज़रा सा मैं आपको दिखा देता हूँ। देखो ये नेताजी लोग की कैसी धुनाई हो रही है, और ज़रा इस पे देखो लिख, नीचे क्या लिखा है, मेंबर्स ऑफ जन अधिकार छात्र Parishad protest outside deputy CM Sushil Kumar Modi's residence. और रेसिडेंस कहाँ पर, एट राजेंद्र नगर इन पटना। और किस चीज़ का डिमांड कर रहे थे ये, release of P U S U president Manish Kumar. अब उसके बाद देखो पुलिस ने क्या किया, पुलिस पर्सनल, देखो यहाँ बहुत सारे पुलिस वाले हैं तो यहाँ भी पर्सनल का इस्तेमाल हुआ है। Police personnel lathi charge to disperse the mob, mob को डिस्पर्स करने के लिए। ये देखो ये word D I S P E R S E, disperse मतलब तितर बितर करने के लिए, हटाने के लिए। अभी पर्सनल से ही रिलेटेड मैं आपको एक और न्यूज़ दिखाता हूँ, एक मिनट का टाइम दे दो आप मुझे। Okay, so on page number seven we have that news. Okay, आप देखो यहाँ पे आपको सिर्फ एक पुलिस वाला दिख रहा है, ठीक है ना, there is only one police man. और यहाँ पे क्या लिखा है, a police personnel, a police personnel. तो अगर एक पुलिस वाला है तब भी क्या लिख दिया, पर्सनल लिख दिया, और एक से ज़्यादा पुलिस वाले हैं तब भी पर्सनल लिख दिया। तो आपको, मुझे उम्मीद है कि अब आपको ये वर्ड क्लियर हो गया होगा। Now let me move back to the same page. Okay, और कुछ देखूं। Alright, so now let me move to page number 4. और देखो, felt, felt plane will fall on us. Recalls, recalls मतलब ऐसे याद कर रहा है कौन, C I S F officer on airport duty. जो C I S F officer थे एयरपोर्ट ड्यूटी पे, वो क्या रिकॉल कर रहे हैं, क्या याद कर रहे हैं कि ऐसा महसूस हुआ, ऐसा मैंने फील किया कि प्लेन हम ही लोग के ऊपर गिर जाएगा। और देखो जरा यहाँ पे कैसा टेल का मतलब तो आपको पता है कहानी, और कैसा कहानी, नाइट मैरिज टेल। और नाइट, नाइट का मतलब रात, ना, रात आप जानते हैं, नाइट। और इसी के आगे हमने क्या लगा दिया, नाइटमेयर। नाइटमेयर का मतलब कोई बहुत बड़ी आपदा, समझ गए ना? और कोई बहुत बड़ी विपत्ति, उसको हम लोग क्या बोलते हैं? नाइटमेयर। तो ये कैसी कहानी थी? नाइटमेरिश कहानी। ओके, अभी आप कुछ और चीज़ देखो, मैं आपको एक और चीज़ दिखाता हूँ। अभी मैं आपको सिर्फ वो दिखाऊंगा कौन सा वर्ड हम कर चुके हैं। देखो यहाँ पे एक किया हुआ वर्ड आ गया हमारा मिशैप। मिशैप का मतलब कोई दुर्घटना। आप देखो नीचे मैं एक और आपके किए हुए वर्ड को दिखाता हूँ, आपके याद किए हुए वर्ड को। इस तरीके से आपको भी न्यूज़पेपर पढ़ना है और रिवाइज़ करना है। स्टैंड ऑफ आ गया और स्टैंड ऑफ का मतलब आपको पता है गतिरोध होता है, जैसा अभी इंडिया और चाइना में चल रहा है। दो लोग अपनी बातों पे अड़े हुए हैं और कोई भी एक दूसरे की बात नहीं मान रहा है, तो क्या हो गया? स्टैंड ऑफ आ गया। ओके, और इसका सिनोनिम भी पता है आपको। पालघर लिंचिंग, लिंचिंग का मतलब आपको पता है पीट पीट कर किसी की जान ले लेना। Okay, so that will be all today and I hope you are enjoying this session and you are learning something. So keep posting your comments. Thank you.